नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे MLC के सीटों के बारे में, खास करके राजद से जुड़ी हुई सीटों के बारे में आज हम बात करेंगे। बिहार विधान परिषद में स्थानीय निकाय की 24 सीटें खाली है। इन पर खाली सीटों पर बिहार में जारी पंचायत चुनाव समाप्त होने के बाद इन सभी खाली सीटों को भरा जाएगा। इसके साथ ही इक्कीस जुलाई 2022 को विधानसभा कोटे की सात सीटें खाली होने वाली है। बता दें कि विधानसभा कोटे की सात सीटें, जिसमें गुलाम रसूल बलियावी, अर्जुन सहनी, सीपी सिन्हा, कमरे आलम, रणविजय सिंह, तनवीर अख्तर को तनवीर अख्तर की पत्नी रोजीना नाजिम और मुकेश सहनी का नाम है। बता दें कि सात सीटों में महागठबंधन के खाते में तीन, एनडीए के खाते में चार MLC चुने जाएँगे। बता दें कि तीन में से दो राजद के खाते में जाएँगी। ऐसे में राजद कार्यकर्ताओं में यह बात कही जा रही है कि राज्यसभा सांसद मीसा भारती के पति शैलेश कुमार को राजद विधान परिषद भेज सकती है। बता दें कि शैलेश को तारापुर उपचुनाव में काउंटिंग एजेंट बनाया गया था। बता दें कि साल 2020 में विधानसभा चुनाव के दौरान राजद ने सरकार पर काउंटिंग में गड़बड़ी का आरोप लगाया था और राजद इस उपचुनाव में दोनों सीटों पर जीत का दावा कर रही थी। ऐसे में वह किसी भी तरह से कोई कसर छोड़ना नहीं चाह रही थी। ऐसे में शैलेश कुमार को तारापुर सीट पर काउंटिंग एजेंट बनाया गया था। हालाँकि तारापुर सीट से राजद को हार मिली है। आइए अब एक नजर डाल लेते हैं शैलेश कुमार के व्यक्तिगत जीवन पे। शैलेश और मीसा भारती की शादी साल 1999 में हुई थी। उस समय शैलेश इन्फोसिस में काम कर रहे थे। बता दें कि शैलेश का जन्म पटना के पास बिहटा में हुआ था। इनके पिता राम बाबू पथिक एक बैंक में सेवानिवृत्त कर्मचारी हैं। शैलेश ने बड़ौदा से इंजीनियरिंग की। इसके बाद उन्होंने लखनऊ से एक कॉलेज में मैनेजमेंट किया। एमबीए करने के बाद उन्होंने आईसीआईसीआई बैंक में असिस्टेंट मैनेजर की नौकरी की। इसके बाद उन्होंने इन्फोसिस कंपनी में काम किया। शैलेश जब लालू परिवार से जुड़े तो पार्टी की गतिविधियों में एक्टिव हो गए। उन्होंने बिहार में होने वाले चुनाव में पार्टी की अहम भूमिका निभाई। बता दें कि वे एक आईटी कंट्रोल रूम राबड़ी आवास में बनाया और राजद के सोशल मीडिया पेज पर भी अपनी नजर रख। साथ ही साथ यह भी कहा जा रहा है कि वे चुनाव के दौरान और पेज पे यानी कि सोशल मीडिया पेज पे जितनी भी गतिविधियां होती है इन सब को लेकर पार्टी में अपनी सुझाव देते रहते हैं। शैलेश मीडिया की सुर्खियों में तब आए जब साल 2018 में उन पर मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी ने पूछताछ की। बता दें कि ईडी ने 8000 करोड़ रुपए के मामले में इनसे पूछताछ किया था। मीसा भारती के राज्यसभा सदस्य बनने के बाद दोनों दिल्ली में रहते हैं। इधर जब राजद प्रवक्ता से यह पूछा गया कि क्या शैलेश MLC बनाए जा सकते हैं, इस पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि इसका फैसला राजद सुप्रीमो लालू यादव और तेजस्वी यादव लेते हैं। तो ऐसे में अब हम ये कह सकते हैं कि शैलेश कुमार जो कि तारापुर विधानसभा उपचुनाव में काउंटिंग एजेंट बनाए गए थे, उन्हें जो है अब राजद MLC बना सकती है। ऐसी राजद के अंदर से जो है अंदर खाने से जो खबर निकलकर सामने आई है। आपको बता दें कि स्थानीय निकाय के 24 सीटें खाली है और इन पे पंचायत चुनाव के बाद इन खाली सीटों को भरा जाएगा। उसके बाद राजद चाह रही है कि हम एक मजबूत व्यक्ति जो है MLC में भेजें ताकि अपनी बात को वहां पे हम अच्छे से और मजबूती से रख सकें। आपको बता दें कि MLC की सात सीटें जो खाली हो रही है उसमें से जो है की जगह तीन सीटें जो है महागठबंधन के खाते में जाएगी और ऐसे में जो है दो सीटें राजद के खाते में जाएगी, एक सीट कांग्रेस या फिर वाम दलों के खाते में जाएगी। लेकिन अब इसमें ये बात कही जा रही है कि एक दो सीटों में से एक सीट पे जो है शैलेश कुमार का नाम सामने आता दिख रहा है। इस पूरे घटनाक्रम को लेकर आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।